कोई भी बच्चा अपनी माँ के गहने गिरवी रख के किसी इंटरनेशनल फाइट के लिए जाता है, जिसके कोच उससे कहते हैं कि ये फाइट अगर जीतोगे तो रुपए मिलेंगे, और उस फाइट को जीतने के बाद उस बच्चे को अगर ये पता चले कि ये फाइट तो सिर्फ मैन ऑफ द इवेंट को मिलेंगे पैसे, जो इसमें मैन ऑफ द इवेंट था, ना कि सबको पैसे मिलेंगे। उसके बाद कोई कोच अगर आपको सिर्फ इसलिए मार्शल आर्ट्स ना सिखाए, इसलिए taekwondo ना सिखाए क्योंकि आप ऑलरेडी Karate में ब्लैक बेल्ट हैं या पहले आपको कुछ आता है, किसी स्टेडियम में आपको इसलिए तवज्जो ना दी जाए ताकि आप पहले से Karate में ब्लैक बेल्ट हैं, या फिर आपके साथ कोई बेल्ट का फ्रॉड हो, Karate में पैसे जमा कर करके आप ब्लैक बेल्ट तक पहुंचे, ब्राउन बेल्ट तक पहुंचे, ब्लू बेल्ट तक पहुंचे और आपको पता चले कि ये सर्टिफिकेट तो ऑनलाइन सर्टिफाइड है ही नहीं। आजकल की टेक्निकल दुनिया में जब आपको ये पता चलेगा कि जो आपने सीखा है, जो आपके पास सर्टिफिकेट है वो ऑनलाइन मान्य ही नहीं है, तो आपके ऊपर क्या बीतेगी। और ऐसे ही बहुत सारे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ ये है मेरा पार्ट टू। पार्ट वन को आपने इतनी तवज्जो दी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। पार्ट टू में सारे आंसर आपके क्लियर करने वाला हूँ। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि नेक्स्ट वीडियो होने वाली है उन क्वेश्चंस के ऊपर जो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होने वाले हैं आपके लिए, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में मेंशन किया था मैं आपको बेस्ट बना दूं इसकी तो गारंटी नहीं है, लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बता सकता हूं कि कौन सी चीज़ें हैं जो आपको बेस्ट बनने से रोकेंगी। तो नमस्कार, मेरा नाम है Rishabh Singh Tomar. I am international gold medalist in martial arts, three time taekwondo state level champion, the Indian martial arts Kalaripayattu trainer certified, and also अभी मैं बॉक्सिंग की ट्रेनिंग कर रहा हूँ परमानेंटली, क्योंकि मुझे MMA की फाइट्स करनी है, उनमें मेडल्स निकालने हैं, क्योंकि मैं MMA को परस्यू करने वाला हूँ। सो, उससे पहले मैं कुछ आंसर आपको देना ज़रूरी समझता हूँ जो कि आपकी लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। आपका पहला क्वेश्चन इसमें यह है कि सर्टिफिकेट कितना महत्वपूर्ण है, कितने इंपॉर्टेंट है सर्टिफिकेट। तो सर्टिफिकेट एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है और बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन पुटअप किया। इसके बारे में मैं सबसे पहले एक एग्जाम्पल से स्टार्ट करता हूँ। एग्जाम्पल क्या है कि कहीं भी आप जॉब के लिए जाते हैं, मैं पहले नॉर्मल सर्टिफिकेट का आपको आंसर देता हूँ कि numbers and certificates are really valuable and important in our life. देखिए, आप अगर किसी जॉब के लिए जाते हैं तो इस एक रूम में अगर बहुत ज़्यादा लोग हैं, इतने ज़्यादा लोग हैं कि जो इंटरव्यूअर है वो आपका इंटरव्यू लेने के लिए समर्थ ही नहीं है, तो वो सबसे पहले क्या करेगा कि आपने जो डॉक्यूमेंट्स दिए हैं उनके अकॉर्डिंग जिनके ज़्यादा नंबर्स हैं उन मार्कशीट को उठा लेगा, और उसके बाद जो लोग मार्कशीट अपनी लेके गए हैं, जो अपने डॉक्यूमेंट्स लेके गए हैं, सिर्फ उन्हीं को एंट्री मिलेगी। तो सर्टिफिकेट की वैल्यू आप समझ गए होंगे, क्योंकि नंबर्स की वैल्यू ये है कि आपको मेरिट में निकाला जाएगा। मेरिट बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे आप प्लेयर हो चाहे आप स्टूडेंट हो, व्हाट एवर इट इज़. और उसके बाद जैसे अभी कॉलेज लाइफ में भी अगर हमारे पास ट्वेल्थ का या फिर ग्रेजुएशन का, पोस्ट ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट नहीं है तो हम जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो सर्टिफिकेट्स आर मोर इंपॉर्टेंट. लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती, बात तो यहाँ से शुरू होती है। अब शुरू कैसे होती है? सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट कोई भी आपको दे सकता है। अगर आपको नॉलेज नहीं तो अगर आपको कोई लोकल सर्टिफिकेट दे दे तो आप क्या करोगे? जैसे मैं अपनी, अपनी एक पर्सनल कहानी बताता हूँ, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में मेंशन किया था, तो इसमें बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया कि जब मैंने I am international gold medalist और मैंने इंटरनेशनल अपनी फाइट जीती थी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर बटाला में इंटरनेशनल चैंपियनशिप थी मेरी, और उसको मैंने, उसमें मैं gold medalist था। तो मतलब 2016 में थी वो फाइट, उससे तीन साल पहले से मैं प्रैक्टिस कर रहा था। और जब मैंने इंटरनेशनल जीती तब मैं पंद्रह साल का था और मेरे पास ब्राउन थर्ड बेल्ट थी। तो इतने सारे सर्टिफिकेट मेरे पास हो गए थे। मैंने कैसे लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं करता है, मैंने कैसे उसके लिए पैसे जोड़े या फिर क्या-क्या जॉब्स की, मैंने कैसे हासिल की उस चीज़ को। लेकिन बाद में जब मैं इंटरनेशनल जीत गया और फिर मैंने जॉब्स के लिए भी अप्लाई किया और बहुत सारी जॉब, चाहे वो इंडियन आर्मी की हो या फिर फोर्सेस की जॉब हो या फिर कहीं अलग हो, तो मुझे पता चला कि जो हमारे सर्टिफिकेट हैं, karate के जो सर्टिफिकेट हैं वो ऑनलाइन रजिस्टर्ड ही नहीं है। क्योंकि अभी जो भी इंफॉर्मेशन है वो ऑनलाइन अगर रजिस्टर्ड नहीं है, उस पर, अ, सीरियल नंबर नहीं पड़ा हुआ है, तो वो यूजलेस है, क्योंकि कोई मानेगा ही नहीं। अगर आप बॉस हो, आपके पास मैं अपने सर्टिफिकेट लेके आता हूँ जो ऑनलाइन कहीं रजिस्टर्ड ही नहीं है, जिनकी कोई मान्यता ही नहीं है, बस आपके पास सर्टिफिकेट दे दिए गए हैं आपको, तो उन सर्टिफिकेट से क्या फ़ायदा। तो मैं आपको बताता हूँ, सर्टिफिकेट लेना जैसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वैसे ही उनकी जांच पड़ताल करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये सच में ऑनलाइन रजिस्टर्ड भी हैं। ऑनलाइन अगर कोई साइट ओपन करें या फिर, अ, K F I karate federation of India को हम ओपन करें तो क्या उसमें रजिस्ट्रेशन दिखेंगे, क्या मेरा नाम दिखेगा कि I am black belt in karate? और अगर ये नहीं दिख रहा है, नमस्कार दादा, तो देखो अगर ये नहीं दिख रहा है तो फिर आपके साथ सो कॉल्ड फ्रॉड हो गया। तो बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखिए सर्टिफिकेट्स को लेके। देखिए ऑनलाइन अभी सब कुछ है। अब मैं ये भी नहीं कहता I am not victim, उस टाइम पे इतनी इन्फॉर्मेशन भी नहीं थी ना मेरे पास ना मेरे कोचेस के पास। उनको जैसा बता दिया गया वैसा उनके पास आया, वही मेरे पास डिलीवर कर दिया गया। और तब इतना ज़्यादा हम लोग सोशली इन्फॉर्म्ड भी नहीं थे। लेकिन अब हम जब इन्फॉर्म्ड हैं तो मेरा ये कर्तव्य है कि मैं आपको बताऊं, India में जिस तरीके से स्पोर्ट ग्रो कर रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि किसी स्टूडेंट के साथ ऐसा हो जाए कि वो एक लेवल तक, ट्रू स्पोर्ट्समैन ऐसे ही होते हैं, वो फाइट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं पैसा कमाने के लिए, ताकि वो अपने कोच को दें, अपनी फेडरेशन को दें, जहां से वो पैसा निकले। तो मेरा मानना यह है कि किसी भी, कुछ भी, कोई भी स्पोर्ट करिए, लेकिन आप ये मेक श्योर करिए कि आपका सर्टिफिकेट ऑनलाइन है या नहीं है, उससे आपको स्पोर्ट कोटा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए। और हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर अगर मैं डायरेक्टली आपको दूं तो वो ये है कि सर्टिफिकेट इज रियली मैटर्स। अगर आप जॉब के लिए जाएंगे, किसी जिम में ट्रेनिंग के लिए जाएंगे, जैसे नॉर्मल जिम में तो आप ऐसे कह भी दोगे तो चल जाएगा, वीडियो दिखा दोगे तो चल जाएगा, लेकिन जब आप सर्टिफाइड बड़ी बड़ी इंटरनेशनल लेवल की जिम में जाओगे तो आपको सर्टिफिकेट दिखाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और आपके पास अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो you are not eligible. I hope you certified with this answer. और हम अपने चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ जिसका मैं आपको आंसर दूंगा। सो, आपका दूसरा क्वेश्चन है फाइटर और belt holder. So this is very important question कि फाइटर और बेल्ट होल्डर।
देखो बेल्ट से क्या होता है, बेल्ट हमें दी जाती है ताकि हमारी एक ग्रेड हो जाए और उसके बाद जैसे अभी वाइट बेल्ट आपके पास है तो वाइट बेल्ट लेवल का सिखाया जाएगा, फिर उसके बाद अगर आपके पास ऑरेंज है तो उस लेवल का सिखाया जाएगा, ग्रीन पे उस लेवल का होगा। जैसे सिलेबस बाय सिलेबस होता है, जैसे हमारे कॉलेजेस और स्कूल्स में होता है। फाइटर फाइटर देखो, फाइटर होते हैं वेट के अकॉर्डिंग, एज के अकॉर्डिंग नहीं। फाइट आपकी जो भी कंडक्ट कराई जाएंगी वो अकॉर्डिंग टू your weight होंगी। जैसे वेट क्लास डिवीजन होते हैं, उस वेट में आपकी फाइट होगी। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास ग्रेड नहीं है, मतलब बेल्ट नहीं है, तो आप फाइट नहीं कर सकते हो, आप फाइट कर सकते हो। और बेल्ट बेल्ट इसलिए भी होती है, देखो बेल्ट शो करता है कि you are black belt, then you professionally express yourself in front of anyone. तो ये बहुत अच्छा है। देखो बेल्ट भी इंपॉर्टेंट है और फाइट भी इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ बेल्ट ले लो फाइट मत करो, या सिर्फ फाइट करो बेल्ट मत लो। दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन बना के चलोगे तो आपका फ्यूचर सिक्योर होता रहेगा। और इसमें एक चीज़ मैं और जोड़ देता हूँ, फाइटर जैसे बेल्ट आपके पास है तो बेल्ट से आप रिकॉग्नाइजेबल हो जाएंगे और आप प्रोफेशनली एक्सप्रेस कर पाएंगे अपने आप को। लेकिन फाइटर फाइटर्स देखो जिस तरीके से हमारे देश में कॉम्बैट स्पोर्ट बढ़ता जा रहा है, उसमें मैं सबसे पहली बात आपको ये बता देता हूँ कि जो भी फाइट्स हैं, देखो फाइट्स होती हैं दो की, एक तो अमेच्योर लेवल होता है, एक होता है मैच्योर लेवल जिसमें हम professional fights करने लगते हैं जिसका पैसा भी मिलता है। तो हमें क्या ध्यान देना है कि हम जो भी अमेच्योर फाइट करें, क्योंकि बहुत सारी फाइट्स होती हैं, मैंने अपनी लाइफ में हंड्रेड प्लस फाइट की हुई है, तो बहुत सारी, और बहुत सारी फाइट्स तो ऐसी हैं जिसमें मैं प्रमोशन के लिए गया था कि जैसे मैं इंटरनेशनल जीत गया तो मैं उनके अगर यहाँ पे फाइट करने जाऊंगा तो उनका प्रमोशन हो जाएगा कि हमने इंटरनेशनल लेवल के लोग बुलाए हैं। हालांकि मुझे लगता है वो मेरी गलतियां ही थी, क्योंकि स्पोर्ट्समैन को एक लेवल कंडक्ट करने के बाद अपनी नीचे लेवल पे फाइट नहीं करनी चाहिए। ये बात मुझे बहुत बाद में पता चली। फाइटर्स के लिए एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी मैं ये भी देना चाहता हूँ कि कोशिश करो कि जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, जैसे आप ओपन चैंपियनशिप खेल सकते हो या फिर जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज करती है वो चैंपियनशिप खेल सकते हो। और उसके बाद कोशिश करो कि अगर आप किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के पास जा रहे हो तो वो मेक श्योर करो कि भाई आपकी फाइट रजिस्टर्ड भी हो रही है कहीं नहीं, क्योंकि कहीं दिखेगा तुम्हारा, कहीं रिकॉर्ड दिखेगा फाइट में। क्योंकि अमेच्योर लेवल पे फाइट में क्या होता है, बहुत पैसा लगता है। मैंने अपने पास से बहुत पैसा खर्च किया है फाइट करने के लिए, पैसा दे दे के फाइट की। जब तक आप प्रोफेशनल फाइटर नहीं बनते हो तब तक आपको पैसा देना पड़ता है फाइट्स खेलने के लिए, तब तक आपको पैसा मिलता नहीं है। जैसा कि मैंने पहले ही मैंशन कर दिया था कि मुझे पता चला कि इंटरनेशनल खेलने पर मुझे पैसा मिलेगा, लेकिन बाद में मुझे पता चला मैन ऑफ द इवेंट है उसको पैसा मिलने वाला है, ना कि सबको पैसा मिलेगा। तो ये मेक श्योर कर लो। और फिर फाइट खेलने के बाद अगर आपका अमेच्योर लेवल में रिकॉर्ड लिस्टेड है तभी आप प्रोफेशनल फाइट के लिए रिकॉग्नाइज होंगे बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में खेलने के लिए, जैसे MFN हो गया, UFC हो गया, Karate Combat हो गया। क्योंकि अब तो Karate Combat जैसे बहुत अच्छे गेम्स हैं जिनमें आप ओपनली खेल सकते हो जाके। तो फाइटर्स के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि भाई बहुत अच्छी छानबीन कर लो तब जाके आप फाइट खेलो, ऐसे किसी भी फाइट में एंटर मत कर लो जाके।
तो this is a personal tip to me. और एक और पर्सनल टिप मैं आपको देना चाहता हूँ, और ये थोड़ा पर्सनल मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इससे आपको थोड़ी हीलिंग में मदद हो जाएगी, क्योंकि मच-मच जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया और प्रोग्रेसिव माइंडसेट है वो धीरे-धीरे ख़त्म होता जा रहा है। होता क्या है, जैसे अब जो कॉम्बैट है वो ओपन है, जो भी प्लेयर्स हैं उनका माइंडसेट, पहले हमारा क्या था कि हमें अकेडमी में बेस्ट करना है, जाके ओलंपिक खेलना है, ये खेलना है, वो खेलना है, लेकिन मुझे लगता है कि अब इंटरनेशनल माइंडसेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि अब चीज़ें बहुत आसान हैं। देखो सोशल मीडिया से भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है, जैसे मैं अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ और मैंने देखा India में भी बहुत सारे लोग इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, तो इन्फॉर्मेशन हमारे पास पर्याप्त होने लगी है जिससे कि हम अपना प्रोग्रेसिव माइंडसेट डेवलप कर सकते हैं। और माइंडसेट में क्या है, देखो हमें चीज़ें रोकती कहाँ पे। मुझे कैसा लगता है कि जब मैंने अपने Karate की जर्नी स्टार्ट की थी, तो जब पहले मैं फर्स्ट अकेडमी में था, तो फर्स्ट अकेडमी में जब मैं बहुत अच्छा खेलने लगा, मैं वहाँ सबसे जीतने लगा, कैप्टन ऑफ अकेडमी हो गया। तो उसके बाद मैंने सोचा कि अब जैसे तुम किसी चीज़ में बेस्ट हो गए, रूम में सबसे ज़्यादा स्मार्टर तुम ही हो, तो तुम्हें बाहर निकलना चाहिए। मेरा माइंडसेट यही था कि मुझे अब जाके दूसरी आर्ट में डोमिनेट करना चाहिए। जैसे कि मैं Karate की दो, जैसे काई से भी मैंने सीखा है और सोटोकॉन से भी सीखा। तो सोटोकॉन से सीखने के बाद मैंने काई में ट्रांसफ़र जब किया तो मैंने देखा कि जो मेरे पर्सनल कोच हैं प्लस जो मेरे टीम के मेंबर्स हैं, जब मैंने शिफ्ट कर लिया, मैं दूसरे अकेडमी में चला गया, तो उन्होंने मुझसे बोलना बंद कर दिया। हालांकि वो मेंटल टॉर्चर था, बहुत ज़्यादा मचमच हो गई थी मेरे माइंड में। मेरे फ्रेंड्स के कलीग्स के कॉल आते थे और वो मुझसे बोलते थे कि तूने देख ये ये किया है, कोच के साथ विश्वासघात किया है और फलाना किया है, ढिमका किया है, अपनी अकेडमी छोड़ के दूसरी अकेडमी में नहीं जाना चाहिए। इतना मचमच हो गया मेरे साथ कि मैं आपको बता नहीं सकता। लेकिन मैंने किसी की भी नहीं सुनी, मुझे लगा कि ये बेस्ट है तो मैं गया। क्योंकि देखो हमारे India में कोच का जो प्रोस्पेक्टिव है वो कैसा है कि एक स्टूडेंट है वो हमेशा मेरी अकेडमी में बना रहा है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। जैसे आप आ, कोई कॉलेज है वो अगर टेंथ तक है तो उसके बाद सॉरी कोई स्कूल अगर टेंथ तक है तो उसके बाद आपको कॉलेज में जाना होगा, यूनिवर्सिटीज़ में जाना होगा, अकेडमीज चेंज करनी होगी। ऐसा ही होना चाहिए, ये है प्रोग्रेसिव माइंडसेट। लेकिन हमें क्या करते हैं, कोचेस रोकते हैं। मेरे साथ जो सबसे बड़ी दिल दहलाने वाली, मेरा दिल दहलाने वाली जो घटना हुई वो ये थी कि Karate था तब तक तो ठीक था, उसके बाद जब मैंने कलरी में शिफ्ट किया तो कलरी में भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, क्योंकि Indian Martial Arts था तो उसमें वो ये नहीं पूछते कि तुम कहाँ से आए हो, क्या करते हो, क्या नहीं करते हो। तो वहाँ से मैं कलरी में शिफ्ट हो गया। मैंने ऑलमोस्ट डेढ़ साल तक कलरी किया, जिसमें लाठी, ढाल, तलवार, हीलिंग, मेडिटेशंस और बहुत सारी चीज़ें सीखी, जिसमें India के बारे में बहुत कुछ पता चला, कल्चराइज्ड हो गया। और अभी भी मैं कोशिश करता हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा Indian Martial Arts को प्रमोट करूँ, क्योंकि Indian martial arts is the origin of all martial arts, mother of all martial arts is the Indian martial arts. So वहाँ पे भी हो गया कुछ, लेकिन वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। और दूसरी चीज़, जब मैंने taekwondo में शिफ्ट किया तो taekwondo में जब मैं गया और मुझे बहुत बड़ी सीख भी मिली। जैसे अब अकेडमी मैं इधर से ब्लैक बेल्ट होके गया था, I am international gold medalist, बस मुझे पता चला कि Karate में आप ओलंपिक्स नहीं खेल सकते। और उस टाइम पे जब निकाल दिया गया था ओलंपिक्स से बाहर 2020 20 में, हाँ 20 में आई थिंक बाहर हो गया था, तो मुझे लगा कि अब मैं इसमें प्रोग्रेस नहीं कर सकता, मेरा पर्सनल माइंडसेट था। तो फिर मैंने taekwondo में किया, क्योंकि तब taekwondo का बहुत ज़्यादा क्रेज़ था। अभी तो ओलंपिक्स में ये भी कहा जा रहा है कि taekwondo को वो बाहर निकाल देंगे, अब बहुत ज़्यादा लोग इंडस्ट्री नहीं है taekwondo को देखने में, तो जो भी होता है मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो फिर मैंने taekwondo में स्विच की चीज़ें, इसीलिए मैं taekwondo में 3 टाइम्स स्टेट लेवल चैम्पियन हूँ, क्योंकि मैंने 3-4 फाइट भी की उसमें। तो जब मैंने उसमें शिफ्ट किया, जब मैंने स्टेडियम ज्वाइन किया लखनऊ में, तो उसमें जो कोचेस थे, तो जब उन्होंने मुझसे प्रैक्टिस कराई और वो मेरा फिजिक देखा, तो सारे बच्चे प्रैक्टिस कर रहे थे, मैं भी गया, मैंने भी बहुत अच्छी प्रैक्टिस की। मैं ये सोच के गया था कि अगर मैं अपनी सारी किक्स दिखा दूंगा, बहुत अच्छी पंचिंग करूंगा और एकदम डॉजिंग बहुत बढ़िया करूंगा, फाइट बहुत बढ़िया करूंगा, तो कोच मुझसे कहेंगे कि शाबाश बेटा, तुम आए हो, चलो तुम्हें डायरेक्टली मैं फाइट खिलाने के लिए ले जाता हूँ, क्योंकि तुम्हारी किक्स तो अच्छी हैं, तुम्हारी बॉडी फिजिक अच्छी, तुम्हारे स्टैंड बहुत अच्छे हैं, तुम एक्टिव हो, फ्लेक्सिबल हो, स्ट्रेंथ है तुम्हारे अंदर। क्योंकि उन्होंने मेरे स्टमक पे किक्स भी करके देखी, तो ही से कि वेरी गुड, बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है। तो मुझे ऐसा लगा, आई एम लाइक कि हाँ यार इसमें करियर हो सकता है। लेकिन बाद में मुझे पता कि उन लोगों के अंदर ऐसा चल रहा था कि उनके जो पहले से ही बनाए गए स्टूडेंट्स थे वो सिर्फ उनको ही प्रमोट करना चाहते थे। मैं एक साल तक प्रैक्टिस किया और मुझे एक सिंगल फाइट खेलने के लिए नहीं मिली, और वो किस लिए था? सिर्फ उनके एक छोटे से माइंडसेट की वजह से कि मैं karate से आया हूँ, ओवर शाइन कर रहा हूँ और मुझे आगे निकलने का जरिया नहीं दिया गया। क्योंकि अगर मुझे निकाल देते तो मैं हो सकता है बहुत अच्छी फाइट्स करता और बहुत आगे जाता, लेकिन वो दिखाने के लिए, क्योंकि उनको सिर्फ ये प्रूफ करना था कि karate नीचा है taekwondo से। मैं इतनी अवेयरनेस फैलाता हूँ, आज मैं बोलता हूँ कि कोई मार्शल आर्ट्स छोटा बड़ा नहीं है, बड़े हैं वो लोग जो उसकी प्रैक्टिस करते हैं। इतनी चीज़ें बोल पाता हूँ, ये सिर्फ यही एक्सपीरियंस है जिसने मुझे सिखाया। हालांकि मुझे ये भी सीख मिली कि नेवर आउटशाइन योर मास्टर, लेकिन अगर मैं वहाँ पे ये रूल फॉलो भी करता तब भी अगर कोई बंदा ब्लैक बेल्ट है तो आपको उसको परख के उसको आगे ले जाना चाहिए, ना कि आपको पूरा फोकस इस पे उसको देना चाहिए कि देख taekwondo बेटर है karate से। Taekwondo बेटर karate से हमें ये प्रूफ नहीं करना, हमें भारत के लिए कौन सा बच्चा अच्छा खेल सकता है ये प्रूफ करना है। हालांकि मैं मेंटलिटी तो नहीं चेंज कर सकता, लेकिन ये ज़रूर कह सकता हूँ हाँ उनके भी कुछ सर्कमटेंसेस रहे होंगे, क्योंकि देखो सोसाइटी का तो फ़र्क पड़ता ही है। मुझे लगता है कि अभी हमारे देश भारत को 70-75 सालें हुई हैं इतनी गुलामी से निकल के, तो हमारे अंदर जो भी मेंटालिटी थी उसको ख़त्म करने में थोड़ा समय लगेगा। हालांकि अब जो नए नए कोचेस हैं मैं देखता भी हूँ और बहुत खुश होता हूँ जब वो इतनी अवेयरनेस भरी बातें करते हैं कि किसी भी स्टूडेंट्स को ऊपर ले जाओ, तो अच्छा भी लगता है। और हालांकि मैं भी आपसे ये स्प्रेड इसीलिए कर, कुछ पर्सनल है और मैंने जैसा बताया था कि सेकंड में थोड़ा पर्सनल बताऊंगा, फिर चलो now come to the point, the point of the story. और मुझे बहुत सीख मिली इसकी वजह से। नेवर आउटशाइन योर मास्टर मैंने ये फॉलो किया, लेकिन फिर भी मैं एक साल तक करता रहा और मुझे एक सिंगल फाइट खेलने के लिए नहीं मिली। और मैं उस टाइम पे मैं भी 18 प्लस था, तो मेरे अंदर भी कुछ भी कर देंगे वाला सीन था, तो मैंने ड्रॉप कर दिया ड्रॉप कर दिया। उसके बाद मैंने प्राइवेट अकेडमी ज्वाइन कर ली।
तो इस डर की वजह से प्राइवेट एकेडमी ज्वाइन की मैंने कि यहाँ पे तो मुझे खिलाएंगे नहीं क्योंकि मुझे Karate आता है। लेकिन जब मैंने प्राइवेट एकेडमी ज्वाइन की तो मेरे एक भैया थे, उन्होंने बताया कि ऋषभ जब तक तू ये बताता रहेगा कि तू ब्लैक बेल्ट है और तू इंटरनेशनल खेला है, तुझे बहुत अच्छी फाइट्स आती है, शो करता रहेगा, तब तक तुझे कुछ भी सीखने को नहीं मिलेगा। तो अच्छा है कि तू कि, किसी प्राइवेट अकेडमी से सीख और आगे बढ़ और मत बताना कि तू Karate में ब्लैक बेल्ट है। तो ऐसा हो गया भाई, मैं घुसा और फाइनेंशियल भी मैं उतना अच्छा नहीं था क्योंकि देखो 18 साल तक, 18 का मैं आपको बताऊं, मुझे ऑलमोस्ट, मैं अभी आपने आपको बताया 2016 में International Gold Medalist था और उससे 3 साल पहले से कर रहा था। 2002 में मैं पैदा हुआ, मतलब 12 साल की उम्र से मैं Karate कर रहा हूँ। एक डिकेड हो गया पूरा प्रैक्टिस करते करते मार्शल आर्ट्स का। और मैं विक्टिम प्ले नहीं कर रहा हूँ, हाँ होती हैं चीज़ें, देखो अब ज़रूरी नहीं कि सारी उनकी गलतियाँ, कुछ मेरी भी होंगी। और फिर जहाँ से मैंने सीख ली, हालांकि जिन्होंने दी वैसा मैं आगे बढ़ता गया। तो हुआ क्या, now come to the point कि मैं अकेडमी ज्वाइन किया प्राइवेट Karate की और मैंने किसी को नहीं बताया I am karate gold medalist या फिर मेरा यूट्यूब पे चैनल है या फिर मुझे बहुत अच्छी फाइट करना आती है। तो मैं उसी अकेडमी में घुसा और जब अकेडमी में घुसा तो मैं उसी तरीके से चलने लगा कि मुझे कुछ नहीं आता। तो वहाँ से सीखा सीखा, स्टेट गोल्ड मारा, फिर दूसरी स्टेट हुई उसमें गोल्ड मारा और मेरा फ्यूचर बढ़िया हो गया। लेकिन एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि आप कितना भी ओपन माइंडसेट रख लो, लेकिन जो जेलस होती है ना लोगों के अंदर, वो आपको कहीं ना कहीं बर्बाद करने का सोचेंगे ही। तो मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि भाई बिल्कुल प्रिपेयर रहो और हमेशा ये चीज़ एक आंख हमेशा खुली रखो कि कोई भी अकेडमी में जब आप कैप्टन ऑफ द अकेडमी बनोगे या फिर बेस्ट प्लेयर बनोगे तो बाकी के जो स्टूडेंट हैं वो जेलस फील करेंगे। ये चीज़ मुझे कैसे समझ में आई कि जब मैं बहुत अच्छा खेलने लगा, कोच का सबसे favourite student captain of the academy बना, सर ने मेरे लिए सारी चीज़ें फ्री कर दी और मैं अभी भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ Karate से, taekwondo से ब्लैक लिस्टेड होने के बाद भी, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और उनकी कोई गलती भी नहीं है। गलती क्या हुई कि उन्होंने जब मुझे सारी चीज़ें प्रोवाइड की, मैं बहुत अच्छा खेलने लगा, तो जो वहाँ पे बच्चे थे, अब मुझे ये तो पता नहीं था कि भाई सोशल मीडिया पे भी मैं इतना एक्टिव था, तब भी एक्टिव, 2015 से तो मैं यूट्यूब कर रहा हूँ, 3 चैनल बंद हो गए मेरे, वो चीज़ कभी और शेयर करें कभी और। तो कोई एक बंदा था जिसने सारी मेरे बारे में इन्फॉर्मेशन निकाल के कि भाई इसका तो यूट्यूब पे चैनल है, ये Karate में ऑलरेडी ब्लैक बेल्ट है, इसके पास इंटरनेशनल गोल्ड है, और जाके कोच को बता दी। अब किसी कोच को ये पता चलेगा कि ये बंदा ऐसा है, अब इसको पहले से इसने मुझे कुछ नहीं बताया और अभी जाके ये पता चला कि ये तो इतना सब है और मैं इसके लिए इतना सब कुछ कर रहा था। तो उस बंदा जो भी था, मुझे अभी तक पता नहीं चला कि वो कौन था महाराज, कौन महान इंसान था। तो उसने बताया, तो कोच को जब पता चला तो कोच ने मुझे जो भी किया, दबा की गालियाँ दी और उसके बाद हालांकि उनकी स्थिति में मैं समझ सकता हूँ और मैं भी 18 प्लस था तो मेरे अंदर भी था कि मैंने अभी तक कभी गालियाँ नहीं खाई थी, क्योंकि मैं एक ब्राइटर स्टूडेंट था, हूँ और रहूँगा। आई विल शो यू, क्योंकि मुझे और किसी को नहीं, आपको और अपने आप को शो करना है। तो फिर वहाँ से निकाल दिया और निकाल दिया तब तो मैं चला आया भाग के, लेकिन जब मैं चला आया और फिर दूसरे दिन जब मुझे पता चला कि मैं पूरी जो इंडियन taekwondo फेडरेशन है ITF, उससे बैन हूँ, मतलब मैं कहीं भी India में taekwondo नहीं कर सकता।
बस मैं हमेशा यही सोचता रहा कि अब इसमें मेरी गलती कहाँ है। मैंने तो सिर्फ इसलिए बताया था कि मुझे अच्छा सीखना, सीखने को मिले। मैं ये दिमाग में फॉलो कर रहा था कि नेवर आउटशाइन योर मास्टर, मुझे तो देश को रिप्रेजेंट करना था, मैं ऑलरेडी इतने सारे एफर्ट्स डाल के आया था। तो उसके बाद जब मुझे ये पता चला तो भाई जेलस से दूर रहो, ये मेन मुद्दा यही है इसका। और कोचेस के ऊपर भी है कि भाई प्लीज़ किसी बच्चे को मतलब इस हद तक टॉर्चर मत करो कि वो सब कुछ छोड़ ही दे। और उसके बाद मैं बता देता हूँ कि उसके बाद जब मुझे निकाल दिया गया तो फिर मैंने लखनऊ छोड़ दिया, मैं घर आ गया, सारी चीज़ें ड्रॉप आउट कर दी, क्योंकि अब उससे ज़्यादा मुझे लगता है कि मेरी उस टाइम पे mental strength इतनी ज़्यादा टफ नहीं थी कि उसके बाद भी मैं फिर कुछ सोचता। मैंने बॉक्सिंग का सोचा भी, लेकिन तब मैंने फिर सोचा कि अब मैं कुछ भी नहीं करूँगा, घर पे जाके टीचिंग करूँगा और मैं फिर यहाँ पे आके classes and all and all. उसके बाद लाइफ एक अलग ही रूटीन में थी मेरी। लेकिन फिर जब India में इतना ज़्यादा MMA का क्रेज़ हुआ और बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी तो Karate Combat आ गया है और UFC का भी इतना क्रेज़ है, MFN का इतना क्रेज़ है, प्लस MMA में भी बहुत सारी फाइट्स खिलाई जा रही हैं जो कि आप नेशनल लेवल पे कर सकते हो, गवर्नमेंट लेवल पे कर सकते हो। तो अभी जाके मुझे थोड़ा प्रोत्साहन मिला और मुझे लगा कि नहीं, जब मैं एक साल से एक, एक और मुझे लगा कि जब मैं एक डिकेड से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और मैं इतना ब्राइटर स्टूडेंट हूँ तो मैं क्यों कम बैक नहीं कर सकता। और उन सभी एथलीट से भी मैं कहना चाहता हूँ कि जो बेहतरीन एथलीट्स हैं और जिनके साथ ये ये कंडीशंस हुई हैं, क्योंकि मेरे साथ मैं इकलौता ऐसा नहीं हूँ जिसके साथ ये हुआ है, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं यार, ऐसे बहुत सारे एथलीट्स हैं। अभी ये वीडियो बना रहा हूँ, अभी देखना इसमें, अगर आप भी ऐसे एथलीट हो तो कमेंट करके बताना। और मेरी तरफ से I am proud of you, I am believe in you कि आप कम बैक करो, क्योंकि मैं बता रहा हूँ कि आप जितने ब्राइटर स्टूडेंट्स थे उतना अच्छा ही आपका कम बैक भी होगा। बस आप अब इन्फॉर्मेशन के साथ आगे बढ़िए, बिल्कुल भी ब्रेक मत करिए। और जैसा कि मैंने वीडियो में पहले ही आपको बता दिया था कि मैं आपको ये तो नहीं बता दूंगा कि भाई यहाँ से तुम ये बन जाओगे, लेकिन ये ज़रूर बता दूंगा कि यहाँ से चीज़ें आपके हाथ से जा सकती हैं, तो यहाँ पे कैसे सतर्क रहना है। तो this is main motive to my this video. और जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपसे बताया था कि इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा पर्सनल होने वाला हूँ, तो आई थिंक ये स्टोरी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। और एक और आंसर, और भी क्वेश्चंस हैं आपके, तो क्वेश्चन भी थोड़ा क्लियर कर देता हूँ क्योंकि साथ साथ क्वेश्चंस भी क्लियर होते रहने चाहिए। Frauds, frauds, what is frauds? Frauds देखो ये है कि अगर आपको पहली बात तो अगर मार्शल आर्ट्स सीखना चाहते हो तो मार्शल आर्ट्स का बेसिक कंसेप्ट होना चाहिए कि आपका माइंड फिट रहे, आपकी बॉडी फिट रहे, आप आगे बढ़ो। उसमें देखो अगर आपको कोई चैंपियनशिप नहीं खेलनी है, आपको कोई एथलीट नहीं बन रहा है, तो आप ऐसे ही मार्शल आर्ट्स सीखो। आप अगर देखो अगर ये करते हो कि आपको ऑनलाइन ब्लैक बेल्ट चाहिए, तो देखो ऑनलाइन ब्लैक बेल्ट में कितना दम होगा वो आपको भी पता है। ऑनलाइन अगर कोई सर्टिफिकेट आपको बना के दे रहा है तो उससे क्या ही फायदा, उसका कोई ऑनलाइन सर्टिफिकेट लेने से बचो, ऑनलाइन ब्लैक बेल्ट लेने से बचो, ऑनलाइन सीखो। देखो सेल्फ डेवलपमेंट के लिए सीख रहे हो तो वो चीज़ अलग है, और अगर आप सर्टिफिकेट के लिए सीख रहे हो, आपको इंटरनेशनल खेलना है, आपको UFC खेलनी है। अब मुझसे बच्चे पूछते हैं मेरे कि सर MMA के लिए ट्राई करना है तो क्या मैं ऑनलाइन सीख सकता हूँ? भाई MMA के लिए अगर ट्राई करना है तो ऑनलाइन आप कैसे सीख सकते हो? इस बात का कोई सेंस ही नहीं बनता। आपको पता है how much dangerous MMA is. सारे स्पोर्ट्स कंबाइन हो जाते हैं, कुछ थोड़ी सी चीज़ें बैन है, फाउल्स हैं, बाकी आप उसमें सब कुछ यूज़ कर सकते हो, whether it's wrestling, jiu-jitsu, boxing, Thai boxing, kick boxing, taekwondo, karate, हर एक आर्ट यूज़ होती है उसमें, including रेसलिंग एज वेल। तो इतने डेंजरस स्पोर्ट को अगर आप ऑनलाइन ऑनलाइन परस्यू नहीं कर सकते आप, अगर आप एक लेवल के फाइटर बनना चाहते हैं। हाँ, ऑनलाइन से आप टेक्निक सीख सकते हो, बिल्कुल बेसिक नहीं होगे। देखो ऑनलाइन से अगर आप स्टेमिना बना लेते हो, स्पीड बना लेते हो, स्टैंस बना लेते हो, तो क्लासेस में जाके आप बिल्कुल बेसिक प्ले नहीं करोगे, आपको वो वर्ड्स पता होंगे। जैसे किसी भी फील्ड में एंटर करने के लिए उसकी वोकेबलरी आना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जैसे स्टांस हो गए, स्पीड हो गई, फाइट हो गई, एजिलिटी हो गई, तो ऐसे सारी चीज़ें, जैब हो गया, पंच हो गया, किक्स हो गई, किक्स के नेम्स हो गए, अगर ये चीज़ें भी आपको पता चल जाएंगी तो आप ऑलमोस्ट एक दो साल आगे निकल जाएंगे। हाँ, अगर आपको नहीं पता होंगी तो आप उसी अकेडमी में पैसे दे दे के वही चीज़ें उतने ज़्यादा दिनों तक सीखेंगे। अब जैसे मेरे पे Karate की पूरी सीरीज़ है, मार्शल आर्ट्स की पूरी सीरीज़ है, आपको वार्म अप के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, आपको स्ट्रेचिंग के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो ऐसी ऑलमोस्ट 400 प्लस वीडियोस हैं, अगर आप प्लेलिस्ट चेक करेंगे, स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे। So this is the point of the story, क्योंकि देखो ऑनलाइन के चक्कर में मत, अब थोड़ा खुद का भी कॉमन सेंस लगाओ यार। अगर ब्लैक बेल्ट ऑनलाइन, हाँ अगर आपके पास बहुत सारा पैसा है, अगर आपको लोगों को शो करना है कि I am black belt, then तुम कहीं से भी ले सकते हो। तो फिर एक काम करो, वहाँ से मत जाओ, बढ़िया कानपुर में जाओ। कानपुर में जाने के बाद कानपुर में एक भारत स्पोर्ट्स है, वहाँ पे सारा स्पोर्ट्स का सामान खरीद लो, including black belt, brown belt, whatever belt you want, without certificate खरीद के वो भी रख लो, वो भी काम करेगी ना। ऐसा फेक सर्टिफिकेट लेने से क्या ही फ़ायदा। तो मेरा ओपिनियन इस पर यही है, एंड I hope कि आप इस स्टोरी से, इन आंसर्स से सेटिस्फाई हुए हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। और अब मैं आपको एक अनाउंसमेंट भी करने वाला हूँ, और अनाउंसमेंट के लिए मैं पार्ट टू आपको बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है, मैं इसको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहता। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करना चाहूँगा ये कह के कि अगर आप भी करना चाहते हो अपनी बॉडी और अपने ब्रेन का software update every day, then never forget to subscribe Rishabh Singh I M A, क्योंकि ऐसी informational videos, technical videos, tutorials, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो एक एथलीट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो एक हेल्थी लाइफस्टाइल के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो एक मेंटल ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैं हमेशा लाता रहूँगा, चाहे वो पॉडकास्ट के रूप में हो, ट्यूटोरियल्स के रूप में हो, सीरीज़ हो कोई, या फिर नॉर्मल सोलो वीडियो मैं देता रहूँगा। और आप ऐसे ही शिद्दत के साथ, ट्रू स्पोर्टमैनशिप के साथ जुड़े रहिए Rishabh Singh I M A के साथ, क्योंकि I M A का मतलब ही है Indian martial artist, whether it's me, it's you and our whole country as well. तो नमस्कार, मुझे दीजिए इजाज़त। आज की वीडियो में बस इतना ही, और पार्ट टू में मैं कोई बहुत बड़ा अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, जिसको देखने के लिए आप पार्ट टू ज़रूर देखें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको वो वीडियो ज़रूर मिल सके। Thank you.